हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। Jpsc के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए झारखंड स्पेशल सीरीज चलाई जा रही है ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन यहाँ से ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं झारखंड से related topic wise question answer. आज का टॉपिक है झारखंड के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल, जिसके तहत पहला देखते हैं टैगोर हिल, जो रांची में है। रविन्द्रनाथ टैगोर के परिवार से संबंधित टैगोर हिल रांची शहर में मोहराबादी में स्थित है। यही रामकृष्ण मिशन का आश्रम है और इसी आश्रम में कृषि व्यवसायिक संस्थान का केंद्र स्थित है। नेक्स्ट है रिखिया आश्रम देवघर। देवघर से 9 किलोमीटर दूरी पर योग के एक महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में प्रसिद्ध इस आश्रम की स्थापना विश्व योग गुरु स्वामी सत्यानंद सरस्वती द्वारा की गई थी। आज इस योग केंद्र का संचालन स्वामी निर्जानंद सरस्वती की देख रेख में चल रहा है। मुंगेर योग केंद्र की एक शाखा के रूप में विख्यात इस आश्रम देश विदेश से भक्त आते हैं। नेक्स्ट है बेनीगढ़ गोड्डा। यह बौद्ध धर्म से संबंधित स्थान है। यहाँ भगवान बुद्ध की आदमकद मूर्तियाँ टूटी फूटी अवस्था में प्राप्त हुई हैं। नेक्स्ट है यह बेलनी गढ़ नामक स्थान गोड्डा जिले के मेहरमा प्रखंड के मचमा पंचायत में बीरनकिता गांव में अवस्थित है। इतिहासकार राय चौधरी इस वीर नगर को भिक्षुणी गृह कहते हैं, क्योंकि इनके अनुसार किसी भृगराज नामक शासक ने वीरनगर को बसाया था, किंतु राजा के गृह त्याग के पश्चात उनकी पत्नी द्वारा इस भिक्षुणी गृह को निर्मित कराया गया था। नेक्स्ट है मुरहर पवर। इकसठ एकड़ क्षेत्र में फैले मुंडाओं के प्राचीन स्थल के रूप में विख्यात मुंडहर पवर से कई प्राचीन प्रतिमाओं के अवशेष मिलते हैं, जिसके कारण यहाँ पूजा भी होती है और भादो एकादशी के पर्व पर मेला भी लगता है। नेक्स्ट है जेएल चर्च रांची। 1845 ईस्वी में फादर गॉसनर द्वारा स्थापित इस चर्च का निर्माण प्रसिद्ध वास्तुशास्त्री पेंटर हीरा जॉर्ज ने किया जॉन्ग ने किया था। भव्यता के मामले में यह चर्च आधुनिक चर्चों के समकक्ष है। नेक्स्ट है सेंट कैथेड्रल चर्च रांची। वर्ष 1870 से 73 के मध्य जनरल रॉलेट की देखरेख में रांची के बहु बाजार के समीप सेंट कैथेड्रल गिरजाघर का निर्माण हुआ। जनरल रॉलेट यहाँ न्यायिक आयुक्त थे। नेक्स्ट है गौथिक शैली से निर्मित इस भवन की छत, स्तंभ, मेहराब अत्यंत भव्य और सुंदर है। नेक्स्ट है पिटोरिया का ईदगाह रांची। बंगाल विजय के अवसर पर शेर शाह सूरी ने रांची के निकट पिटोरिया में पंद्रह ईस्वी में इस ईदगाह का निर्माण कराया था। आज इस ईदगाह के कुछ अवशेष बचे हुए हैं और पास में स्थित चबूतरे पर मुस्लिम समुदाय के लोग नमाज अदा करते हैं। नेक्स्ट है जामी मस्जिद साहेबगंज। झारखंड की इस दूसरी सबसे पुरानी मस्जिद का निर्माण सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में राजा मानसिंह द्वारा साहेबगंज के राजमहल क्षेत्र में कराया गया था। शहर के ऊंचे स्थल पर अवस्थित इस मस्जिद को हदब के नाम से जानते हैं।
अरबी शब्द हदफ का अर्थ है लक्ष्य अथवा धनुष बाण को निशाना। स्थानीय लोग इसे जामी मस्जिद कहते हैं। नेक्स्ट है सात तोला मरार बुरु दुमका में है। इस क्षेत्र में संथाली लोक कथाओं के आधार पर एक मेले का आयोजन किया जाता है। इस स्थान संथाल परगना प्रमंडल के दुमका ज़िले में मिसालिया झुंझको गाँव में स्थित है। मान्यता के अनुसार संथाल हुल के समय अंग्रेज़ों के विरुद्ध कई बार सात तोला मुरार बुरु के देवी देवताओं ने सिंधु कानू की रक्षा की थी। इसी के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष दो बार चौबीस गाँव के लोग द्वारा इस स्थान में पूजा अर्चना व मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है लुगु पहाड़ बोकारो। संथाल के सर्वोच्च तीर्थ स्थल के रूप में विख्यात लुगु पहाड़ बोकारो ज़िले के गोमिया प्रखंड में अधिक ललपनिया में अवस्थित है। झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, बंगाल, बिहार, असम, बांग्लादेश आदि सभी जगहों के संथाल प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा के दिन इस पहाड़ पर आकर बड़े हर्षोल्लास के साथ अपने आराध्य लुगु बाबा को पूजा अर्चना करते हैं। इसका अन्य नाम लुगु बरुघाटा बाड़ी धोमे घाट भी है। नेक्स्ट है चतरा गुरुद्वारा। चतरा निरंजना नदी के पावन तट पर अवस्थित गुरु तेग बहादुर सिंह की स्मृतियों में जुड़े इस गुरुद्वारे की स्थापना उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में पंजाब के संत निहंग नारायण सिंह और हरिद्वार के श्री श्री एक सौ एक हज़ार आठ श्री संत रघुवीर सिंह वेदांत शास्त्री ने की थी। नेक्स्ट है झारखंड के दर्शनीय स्थल। सांड्रा पश्चिमी सिंहभूम एशिया भर में प्रसिद्ध साल वृक्ष वाला सबसे बड़ा सांड्रा जंगल पश्चिम सिंहभूम ज़िले में अवस्थित है। भारत में पहला हाथी परियोजना की शुरुआत इसी वन क्षेत्र से की गई थी। नेक्स्ट है डिमना झील पूर्वी सिंहभूम। वही पूर्वी सिंहभूम जिसे कि डिमना झील व जुबली पार्क पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। नेक्स्ट है चक्रधरपुर पश्चिमी सिंहभूम। पश्चिमी सिंहभूम ज़िले में अवस्थित इस स्थान में से नदियों के निकट ज़मीन के नीचे कई प्रागैतिहासिक कालीन पत्थर के औज़ार मिले हैं। नेक्स्ट है नोनीहाट हरवा। ऐतिहासिक खेतोरी राज्य हरवा की राजधानी एवं चरमुंजी अंचल के बड़े भूभाग वाला कस्बा है। हड़वा राजघराना अपने कुशल प्रशासन हेतु प्रसिद्ध था। नेक्स्ट है मैक्लुस्कीगंज रांची। दुनिया की एकमात्र एंग्लो इंडियन कॉलोनी के रूप में प्रसिद्ध मैक्लुस्कीगंज ने लगभग 300 एंग्लो इंडियन परिवार एडवर्ड थॉमस अर्नेस्ट टिनोसी मैक्लुस्की के आह्वान पर 1932 ईस्वी में आकर बसे थे। आज यहाँ उनमें से केवल 20 या 25 परिवार ही रहते हैं। यह रांची राजधानी रांची से मात्र 60 किलोमीटर की दूरी पर है। वर्तमान में इस क्षेत्र को मिनी लंदन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है कलकत्ता के प्रॉपर्टी डीलर रहे मेलुस्की इस क्षेत्र में हमेशा शिकार करते आते थे। इसे मित्र पीपी साहब रातू महाराजा के प्रबंधक थे। इन्हीं पीपी साहब ने रातू महाराज से मेलुस्की को दस हज़ार एकड़ लाइन्स पर दिलाने में सहायता की। इस क्रम में मेलुस्की ने सन 1933 ईस्वी में कोलोनाइजेशन सोसाइटी ऑफ़ इंडिया का गठन किया।
नेक्स्ट है डोबारी बुरु खूंटी। वर्तमान में खूंटी जिले में अवस्थित डोबारी बुरु धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा से संबंधित ऐतिहासिक स्थल है, जहाँ बिरसा मुंडा के शहादत दिवस 9 जून और उनके जन्म दिवस 15 नवंबर को इस विशाल व भव्य मेले के आयोजन किया जाता है। मुंडा विद्रोह के दौरान बिरसा मुंडा ने इस स्थान को अपने राजनीतिक गतिविधियों के प्रमुख केंद्र विकसित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कबड़ा कला पलामू में है। ऐतिहासिक व पुरा पुरातात्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण यह स्थल पूरा पाषाण, नवपाषाण, ताम्रपाषाण के स्थान ताम्रपाषाण के साथ साथ सोन घाटी सभ्यता से भी संबंधित रहा है, जो वर्तमान में झारखंड के पलामू जिले के हैदरनगर प्रखंड में अवस्थित है। यहाँ हड़प्पा सभ्यता के पर्याप्त अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट है नेतरहाट लातेहार। दो शब्दों नेतर बांस हाट बाजार से युक्त नेतरहाट लातेहार जिले से महुआटांड़ प्रखंड में स्थित है। यह झारखंड की मसूरी व पहाड़ों की रानी के नाम से प्रसिद्ध है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई छत्तीस सौ बाईस फीट है। नेक्स्ट है, यह पाट पठार के सात पाटों में से एक है, जैसे नेतरहाट पाट, जमुदारा पाट, डमरू पाट आदि। बिहार व उड़ीसा के तत्कालीन लेफ्टिनेंट गवर्नर एडवर्ड गेट ने नेतरहाट को पर्वतीय स्टेशन के रूप में विकसित किया था। नेतरहाट का सर्वोदय सूर्योदय व सूर्यास्त पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है ही, साथ ही यहाँ नेतरहाट आवासीय विद्यालय, मैगलोनिया पॉइंट, सनराइज पॉइंट व सनसेट पॉइंट भी आकर्षण के केंद्र है। इसी के समीप ऊपर घाघरी व लोअर घाघरी जलप्रपात भी प्रपात भी अवस्थित है। नेक्स्ट है कैरो देवघर में है। यह देवघर जिला में अनेक ऐतिहासिक गाँवों का गवाह है, जहाँ अशोक कालीन गांव करो को भी मुख्य है। अशोक के पुत्र महेंद्र द्वारा बनाए गए इस गांव के तालाब में सम्राट अशोक का स्तूप अवस्थित है। बुद्ध के अनेक मूर्तियां गांव की सड़कों के किनारे प्रतिष्ठित है। बौद्ध विहार के रूप में प्रसिद्ध यह गांव अब अवशेष के रूप में बचा है। महाभारत कालीन राजा कर्ण के नाम पर इस गांव का नाम कौरव पड़ा। यहाँ कर्ण द्वारा निर्मित कर्णेश्वर मंदिर विद्यमान है। झरिया स्टेट के राजा काली प्रसाद यहाँ के अंतिम शासक थे और इन्हीं के काल में यहाँ जमींदारी प्रथा का उन्मूलन हुआ। अब हम लोग देखते हैं टॉपिक वाइज एमसीक्यू क्वेश्चन, ताकि एग्जाम में आपको हेल्प मिले। नेक्स्ट है क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड में आदिम जनजाति का समूह संख्या है तो आठ। झारखंड राज्य गठन के पश्चात किन दो जनजातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो कोल और कबर। नेक्स्ट है, झारखंड के निवास करने वाली प्राचीनतम जनजाति मानी जाती है असुर। उरांव जनजाति का झारखंड में प्रवेश किस आक्रमणकारी के साथ हुआ? बख्तियारुद्दीन खिलजी। नेक्स्ट है, जनगणना के अनुसार झारखंड की कुल आबादी में जनजातीय आबादी का प्रतिशत है छब्बीस दशमलव बीस प्रतिशत। झारखंड की अधिकांश जनजातीय समूह संबंधित है प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड। माझी परगना स्थानीय प्रशासनिक व्यवस्था किस जनजाति से संबंधित है? संथाली। झारखंड की किस जनजाति को पश्चिम बंगाल में लाओता के नाम से जाना जाता है? संथाल। संथाल जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह है किरिंग बापला। नेक्स्ट है, संथाल शासन व्यवस्था में बिटलाहा का अर्थ होता है, बिटलाहा का क्या अर्थ होता है? सामाजिक बहिष्कार। संथाल जनजाति को किस हस्तशिल्पकला में दक्षता हासिल है? बुनकरी। नेक्स्ट है, संथाल जनजाति में बीज बुआई और फसल कटाई के अवसर पर क्रमशः किस पर्व का आयोजन होता है? एरोक और सोहराई। नेक्स्ट है, संथाल जनजाति में प्रचलित चित्रकला जोटो पटिया का शब्द शाब्दिक अर्थ क्या है? कागज और कपड़ा का टुकड़ा। नेक्स्ट है, जनसंख्या के दृष्टिकोण से झारखंड की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन है? तो उरांव। उरांव जनजाति की भाषा कुडुख का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो मनुष्य। झारखंड की किस जनजाति का मूल निवास स्थान महाराष्ट्र का तटीय कोंकण क्षेत्र था? तो उरांव। झारखंड की किस जनजाति में गोदना प्रथा का विशिष्ट महत्व माना जाता है? तो उरांव। उरांव जनजाति के सर्वाधिक प्रचलित विवाह है आयोजित विवाह। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में युवा गृह धुमकुरिया में युवक युवतियों के प्रशिक्षण केंद्र को किस नाम से जाना जाता है? जोग एकपरा और पेल एपरा। नेक्स्ट है, झारखंड में सर्वाधिक विकसित जनजाति माना जाता है तो उरांव। उरांव जनजाति में भे, भेलवा एवं गुरैया पूजा संबंधित है। फसल सुरक्षा एवं ग्राम ग्राम सुरक्षा। डीहवार सीमांत देवता व पूजात्मा कुल देवता की पूजा किस जनजाति की धार्मिक कृत है? तो उरांव। उरांव जनजाति की ग्राम को किस नाम से जाना जाता है? भुइयर। केवल झारखंड में पाई जाने वाली एकमात्र जनजाति कौन है? तो मुंडा। झारखंड में पाई जाने वाली तीन सर्वाधिक जनजातीय समूह है संथाल, उरांव और मुंडा। झारखंड के किस जनजाति में मुंडारी भाषा का प्रचलन है? तो मुंडा। कोल होड़ो होड़ोंग शब्द झारखंड के किस जनजाति से संबंधित है? तो मुंडा। नेक्स्ट है, मुंडा जनजाति का युवा गृह कह, कहलाता है गीतिओडा। नेक्स्ट है, मुंडा जनजाति में प्रचलित तुकलुकु का अभिप्राय है कर्ण चेंचनक संस्कार। मुंडा समाज में देवरा का क्या कार्य है? तंत्र मंत्र एवं उपचार। नेक्स्ट है, मुंडा जनजाति में हरगढ़ी शासन देरी शब्द का प्रयोग किस अर्थ में किया जाता है? शासन में स्थित पूर्वजों का शिलाखंड। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जनजाति के द्वारा पंकु नगरा नगरा केसरी जमीन का वर्गीकरण किया जाता है? तो मुंडा। मुंडा जनजाति में किस पर्व को छोटा सरहुल कहते हैं? बतौनी और बतौनी एवं वो।
बंसा वारगीचित की भाषा प्रचलित लिपि है तो इसका आंसर हो जाएगा आदि विवाह। हो जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है तो आदि विवाह है। नेक्स्ट है, किस जनजाति की प्रमुख पेय पदार्थ इल्ली है जो देवताओं पर भी तापन हेतु अर्पित की जाती है? तो हो। हो जनजाति के नृत्य स्थल अखाड़ा को किस नाम से जाना जाता है? स्टेटुटुट। कोलोब जोमनामा दुराई की किस जनजाति का प्रमुख त्यौहार है? तो हो। झारखंड किस जनजाति की प्रमुख पेशा पलकी ढोना है? तो खड़िया। नेक्स्ट है, झारखंड की किस जनजाति का सिद्धांत लूट लाओ कूट खाओ पहाड़ी खड़िया। नेक्स्ट है, खड़िया जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह है ओलोय दाय और असल विवाह। नेक्स्ट है, झारखंड में किस जनजाति का सर्वाधिक ईसाईकरण हुआ है? तो खड़िया। खड़िया जनजाति में नोहदेम त्यौहार का आयोजन किस अवसर पर किया जाता है? नया चावल पूर्वजों को अर्पित करते समय। नेक्स्ट है, पारदुमो एवं गुमी किस जनजाति के प्रमुख देवता हैं? तो खड़िया। दूध खड़िया जनजाति समूह का धार्मिक पुजारी कहलाता है तो कालो। नेक्स्ट है, संथाल गाँव में ग्राम देव सभा का प्रमुख कार्य है यौन दुराचारी व्यक्ति को दंडित करना। नेक्स्ट है, संथाल में प्रचलित शब्द इतुत का क्या अर्थ है? रंग से चिन्हित करना। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जनजाति समूह में विवाह के अवसर पर धान के ऊँचा बलि भूमि दान देने की प्रथा है? संथाल। नेक्स्ट है, संकाम ओडोम नामक कृत्य संथालों द्वारा किस अवसर पर किया जाता है? विवाह विच्छेद के अवसर पर। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति के चक्रीय विवाह को नाम से जाना जाता है गोलट बेजा। नेक्स्ट है, किस जनजाति में प्रथा है कि घर जवाई को किसी भी परिस्थिति में भूयरी भूमि का उत्तराधिकारी नहीं माना जाता? तो उरांव। नेक्स्ट है, ताना भगत समुदाय के किस जनजाति से संबंध है? उरांव। किस जनजाति में हरबोरी नामक संस्कार प्रचलन है? उरांव। मुंडा जनजाति में गुआ बदल शब्द का अर्थ है अदला बदली विवाह। नेक्स्ट है, रिसले के अनुसार झारखंड की कौन सी भाषा क्रेओलिक प्रजाति की है? तो मुंडारी। वर्तमान समय में मुंडा जनजाति की दो उपजातियां बटी हैं, कोम्पेट और ठांगर। जनजातीय समाज में जेठांश का अर्थ क्या है? जेठ पुरुष को पूर्वज द्वारा पूजा करने हेतु दी गई अतिरिक्त भूमि। मुंडा जनजाति का धर्म कहलाता है एनिमिस्टिक। वरुण झारखंड में किस जनजाति के प्रमुख देव के रूप में प्रतिस्थापित थे? तो असुर। नेक्स्ट है, किस जनजाति द्वारा महिषासुर को देवताओं का राजा माना जाता है? असुर। श्याम सुंदरपुर क्षेत्र घाटशिला किस जनजाति का प्रमुख निवास है? बथुड़ी। बथुड़ी जनजाति में परिवार देवता को किस नाम से जाना जाता है? मंगला ठाकुर। बैगा जनजाति में दूल्हा देव की पूजा किस उद्देश्य से की जाती है? रोग एवं दुर्घटना से बचाव। झारखंड के किस जनजाति में मृतक संस्कार के तहत छान हुर दकाना तेलहन हान और दसकर्म किया जाते हैं? तो बेदिया। नेक्स्ट है, झारखंड की कौन सी जनजाति खुद को विश्वकर्मा का वंशज मानती है? करमाली। किस जनजाति का पंचायत प्रमुख मालिक कहलाता है? करमाली।
बूढ़ा बूढ़ी किस जनजाति के कुल देवता है? तो करमाली। नाव उर्मिया और कारी किस जनजाति के प्रमुख गोत्र है? बिंजिया। नेक्स्ट है, झारखंड की कौन सी जनजाति छोटा नागपुर राजा को सैनिक सेवा देने के लिए प्रसिद्ध थी? तो बिंजिया। नेक्स्ट है, बिंजिया जनजाति में मधोस और कर्ता शब्द का अर्थ है जातीय पंचायत का प्रमुख। झारखंड की दो प्रमुख जनजातियां कौन है जो खुद को सूर्य का वंशज मानती हैं? बिरहोर और खरवार। बिरजिया जनजाति का शाब्दिक अर्थ है जंगल की मछली। बिरहोर का शाब्दिक अर्थ है जंगल का आदमी। नेक्स्ट है, छड़ीदार और कुटमाई की किस जनजाति जातीय पंचायत का प्रमुख है? बिरजिया। किस जनजातीय परंपरा के अनुसार विवाह के बाद पुत्री को चल संपत्ति का हकदार माना जाता है? चेरो। झारखंड की कौन सी जनजाति कुलीन, कौलदार और कमिया में विभाजित है? गोंड। दूध लौटाना किस जनजाति में प्रचलित विवाह है? तो गोंड। नेक्स्ट है, किस जनजाति का धर्म हिंदू धर्म और एमिज्म का मिश्रण माना जाता है? गोंड। झारखंड की किस जनजाति द्वारा वृंदावन, देवघर, बनारस को पवित्र पवित्र स्थान माना जाता है? गुराइत। नेक्स्ट है, झारखंड की कौन सी जनजाति कुशल तबला और ढोल वादक होती है? तो गुराइत। खड़िया जनजाति एकमात्र शाखा कौन है जो झारखंड में निवास करती है? दूध खड़िया। नेक्स्ट है, झारखंड की कौन सी जनजाति खुद को राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहित का वंशज मानती है? खरवार। खरवार जनजाति के छाता शब्द का क्या अभिप्राय है? अंतर्ग्राम सभा। नेक्स्ट है, किस जनजाति में वधु मूल को पिठमोरी कहते हैं? किसान। झारखंड की कौन सी जनजाति बदर आलू शाखा में विभाजित है? कोरा। महली जनजाति की कौन सी शाखा पालकी ढोने का कार्य करती थी? तांती महली। महली जनजाति का प्रधान पेशा है बांस निर्मित वस्तु का निर्माण करना। झारखंड के किस जनजाति में मूछ दाढ़ी नहीं होती? हो। किस जनजाति को झारखंड का सबसे वीर लड़ाकू और स्वाभिमानी जाति माना जाता है? खरवार। लुकमा बिहारी कलेबा किस जनजाति से संबंधित शब्दावली है? खरवार और बिरजिया। झारखंड की किस जनजाति को चुहार और सरदार कह के बुलाते हैं? भूमिज। झारखंड की किस जनजाति को धर्म जीवात्मवाद और हिंदू धर्म का मिश्रित रूप माना जाता है? भूमिज। झारखंड की किस जनजाति के लिए ऋग्वेद में आंसा, आवरत, मिगवाद शब्द प्रयोग में मिलता है? असुर। असुर जनजाति में विवाह विधि को किस नाम से जाना जाता है? इति ताई माँ। नेक्स्ट देखते हैं, झारखंड में कौन सा जनजाति अल्लाह और उदल को अपना वीर पुरुष मानती है? बंजारा। बंजारा जनजाति के मूल वधु मूल को कहते हैं हरजी। झारखंड में किस जनजाति का मूल निवास स्थान धालभूम के पहाड़ी श्रृंखला व स्वर्ण रेखा के तटीय क्षेत्र में पाया जाता है? बथुड़ी।
नेक्स्ट है, किस जनजाति के द्वारा टूसू पर्व का मीठा पर्व कहा जाता है? करमाली। सामाजिक दृष्टि से बिरजिया जनजाति किन दो वर्गों में विभाजित है? सिंदूरिया और तेलिया। किस जनजाति के परिधान को करिया या चाचन कहते हैं? बेंदिया और मुंडा। नेक्स्ट है, किस जनजाति के अग्निहोत्री, करटाहा, कौशिक व नाग गोत्र प्रचलन है? बिंछिया बिंझिया। कोल जनजाति के वधु मूल को कहते हैं तो हो जाएगा पोटो। नेक्स्ट है, झारखंड की कौन सी जनजाति कुटमैती प्रथा का प्रचलन है? कंवर। खेमटा, झिंग, पुरिया, पुलिया, दोरी किस जनजाति का नृत्य है? तो कोरा। नागपुरी की विद्यापति के नाम से प्रसिद्ध घासीराम का जन्म किस जनजाति से हुआ? महली। झारखंड में कोरबा जनजाति स्थानांतरित कृषि कहलाती है बियोरा। झारखंड में किस जनजाति से मरिहार प्रथा प्रचलन है? खोंड। झारखंड के किस जनजाति में गाड़ी आड़िया, उसरा आडा, पुनी आड़िया कैसे फसल पूजा का प्रावधान है? सोरिया पहाड़िया। नेक्स्ट है, माल पहाड़िया जनजाति में वधु मूल्य के रूप में देय होता है सुअर। नेक्स्ट है, किस लेखक ने सोरिया पहाड़िया का उल्लेख मालवी व सौरी में किया है? मेगास्थनीज। बैगा जनजाति का मूल प्रमुख नृत्य है कर्मा, झरपट और बिपला। नेक्स्ट है, चेरो जनजाति का मुख्य निवास स्थान पलामू। झारखंड के दिकू शब्द का अर्थ है दिक्कत पैदा करने वाला। नेक्स्ट देखते हैं, डॉक्टर बीपी केसरी के अनुसार सदान का अर्थ है सत्य जीवन के प्रति पवित्र दृष्टिकोण रखने वाले लोग। नेक्स्ट है, झारखंड में सदानी भाषा परिवार के अंतर्गत कौन कौन सी भाषाएँ शामिल है? नागपुरी, खोटा, पंचपरगनिया, कुरमाली। नेक्स्ट है, बेनी राम महता की पुस्तक नागवंशावली के अनुसार झारखंड के प्रथम सदान थे फनी मुकुट राय। नेक्स्ट है, प्रजातीय दृष्टिकोण में से सदान है आर्य, द्रविड़ और आर्सिक। झारखंड के किस जनजातीय समुदाय में महिलाओं द्वारा सरहुल प्रसाद लेना, धान बोना प्रतिबंधित है? मुंडा। झारखंड के किस जनजाति की महिलाओं को माझी थान के आना प्रतिबंधित है? संथाल। बंदर का शिकार करना किस जनजाति के पूर्णतः प्रतिबंधित है? उरांव। किस जनजाति का प्रतीक चिन्ह लसोरा, तापा, इमली का पेड़ होता है? हो। डायन प्रथा प्रतिषेध कानून 2002 के तहत डायन नामक प्रताड़ित करने पर अधिकतम दंड का विधान है 45 दिन है कारावास, 2000 जुर्माना दोनों। नेक्स्ट है, झारखंड के किस धर्म को स्वतः स्फूर्त धर्म का दर्जा दिया गया है? आदि धर्म। ईसाई धर्म को आबादी किस जिले में क्रमशः सर्वाधिक और न्यूनतम है? सर्वाधिक गुमला, न्यूनतम देवघर।
नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं झारखंड की सामाजिक व सांस्कृतिक स्थिति से क्वेश्चन। यदुर और गोना जतरा किस जनजाति के नृत्य है? तो मुंडा। दशा लवड़े हेरो किस जनजाति का नृत्य है? संथाली। इज जतरा जेठ लहसुन या अग्नई किस जनजाति का नृत्य है? खड़िया। नेक्स्ट है फग्गू खिदी देशखाड़ी डोगन किस जनजाति का नृत्य है? हो। मागोबा जोमनामा किस जनजाति का नृत्य है? छऊ नृत्य। नेक्स्ट है झारखंड को किस नृत्य में काली भंग और हथियार का महत्व अधिक है? तो छऊ नृत्य। नेक्स्ट है छऊ नृत्य का पहला अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन उन्नीस सौ अड़तीस में किसके द्वारा किया गया? सेंदुई नारायण सिंह। नेक्स्ट है झारखंड का एकमात्र नृत्य जिसे 2010 में यूनेस्को ने विश्व विरासत नृत्य का दर्जा दिया, छऊ नृत्य। राजकीय छऊ नृत्य कला केंद्र का स्थापना किस वर्ष हुई? तो 1960 में। नेक्स्ट है राजकीय मानभूम छऊ कला केंद्र स्थापित है तो सिल्ली में। झारखंड के प्रथम और अंतिम छऊ नृत्य कलाकार कौन है जिन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया? शुभेंदु नारायण सिंह शासधर आचार्य। नेक्स्ट है झारखंड में प्रभात कुमार, मलय कुमार साहू, श्यामचरण पार्टी का नाम किस नृत्य से जुड़ा है? छऊ नृत्य। उरांव जनजाति की वह प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है जिसमें मातृभूमि के प्रति आदर प्रकट करने हेतु स्त्री और पुरुष सामुदायिक रूप से करते हैं? जदुर नृत्य। नेक्स्ट है युद्ध शैली में मार्शल आर्ट के संयोजन के साथ किया जाने वाला पुरुष प्रधान नृत्य है पाइका। झारखंड के सुप्रसिद्ध झूमर नृत्य विशेषज्ञ है मुकुंद नायक। मछुआ महोत्सव के अवसर पर किया जाने वाला सुप्रसिद्ध नृत्य बदुरिया। पांडे दुर्गानाथ राय का नाम झारखंड के किस नृत्य से जुड़ा है? घोरा नाच, घोर नाच। नेक्स्ट है संथाल जनजाति का प्रसिद्ध नृत्य जो जंगल का शिकार के अवसर पर किया जाता है डोंगरे। नेक्स्ट है झारखंडी संस्कृति में देव उत्थान के समय गाया जाने वाला प्रमुख गीत उरत धारा। नेक्स्ट है झारखंड का कौन सा प्रसिद्ध लोक संगीत व नृत्य विवाह के अवसर पर महिलाओं द्वारा किया जाता है डोमकच। नेक्स्ट है संथाल जनजाति में प्रचलित जंगल संबंधी गीत को कहते हैं बीर सोरेन। मुंडा जनजाति में शिकार संबंधित गीत है जापी। हो जनजाति में धान बुआई से संबंधित गीत है हैरो। झारखंड के सुप्रसिद्ध गीत कजली का गायन किस महीने में होता है? श्रावण भादो। मकर संक्रांति के अवसर पर टूसू गीत किस जनजाति द्वारा किया जाता है? कुरमाली। उरांव जनजाति की खुडुंग भाषा के छब्बीस हजार गीतों का संग्रह किस नाम से जाना जाता है? लिलखोर सेलेख। मुंडा जनजाति गीतों का संग्रह मुंडा दुरंग का संग्रह किसने किया? तो W G Archer. W G Archer द्वारा संथाली गीतों का संग्रह कहलाता है होरसेरेन। जनजातीय समाज द्वारा नृत्य संगीत के समय धारण किया जाने वाला वस्त्र पैर किचबी का अभिप्राय है बिना पाग की साड़ी। नेक्स्ट है केंद्रा टुमला बनम का श्रेणी वाद्य यंत्र है तंतु वाद्य का।
नेक्स्ट है, ढोल ढक नगारा उदाहरण है तालवाद्य का। सहनाई धमसा सिंगा किस श्रेणी का वाद्य यंत्र अंतर्गत है? सुधीर वाद्य यंत्र। झारखंड के किस जनजातीय वाद्य यंत्र को झारखंड का वायलिन कहा जाता है? केंद्रा। धनुष और सूखी लौकी का कुंदमा और बहुत ध्वनि का निकालने वाला यंत्र है भुआंग। झारखंड में बांसुरी का निर्माण किस बांस की लकड़ी से किया जाता है? तो डोंगी। नेक्स्ट है, लकड़ी की नली में अग्रभाग में पीतल की नली जोड़कर फूंक कर बजाए जाने वाला वाद्य यंत्र है मदन भेरी। संथाल परगना में छोटे आकार में नगाड़े को कहते हैं टामक। नेक्स्ट है, झारखंड के किस ताल वाद्य यंत्र को तामुक भी कहते हैं? तो मादर। नेक्स्ट है, मादर के निर्माण में किस जानवर के चमड़े का उपयोग होता है? बंदर या बकरे का। नेक्स्ट है, ढोल के निर्माण किस लकड़ी का प्रयोग करते हैं? कुटु धातु। धमसा को किस अन्य नाम से जानते हैं? गुफा का दूल्हा। कोबर चित्रकारी का कोबर शाब्दिक अर्थ है संथाल। जादूपडिया किस जनजाति से संबंधित चित्रकारी है? संथाल। सोहराय चित्रकला का संबंध झारखंड के किन दो प्रमुख जिलों से है? पलामू और हजारीबाग। नेक्स्ट है, सिंहभूमि जिले का अमादोपी गांव किस जन, जन चित्रकला शैली की राजधानी मानी जाती है? पैतकर। नेक्स्ट है, धान के पुआल फ्रेम देकर झारखंड की किस चित्रकला को हाल ही में दिनों में विकसित किया गया? Straw art. भित्ति चित्रकारी का जन्म संथाल परगना के स्थान पर माना जाता है चाय चंपागढ़। नेक्स्ट है, झारखंड के संबंधित प्रसिद्ध चित्रकार हैं हरेन ठाकुर और ललित मोहन राय। नेक्स्ट है, झारखंड किस चित्रकारी को काल कला श्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? ललित मोहन राय। नेक्स्ट है, झारखंड को कौन सा लोकनाट्य भाई बहन के पवित्र प्रेम पर आधारित है? रामा चेकबा। झारखंड का कौन सा लोक नृत्य पति पत्नी के वैवाहिक जीवन को प्रदर्शित करता है? भोकली बंका। गृहस्थ जीवन पर आधारित जट जटिन लोकनाट्य का आयोजन कब किया जाता है? श्रावण से कार्तिक माह के बीच। सेंगेल नामक नाट्य कला संस्था स्थापित की गई है बड़ू रांची। लोकनाट्य संस्था संस्था इटपा आधारित है मेदिनीनगर। लोकनाट्य संस्था इपा स्थापित है मेदिनीनगर। चक्रधरपुर में स्थापित प्रमुख लोकनाट्य संस्था है युवा सांस्कृतिक मंच। नेक्स्ट है, अंकुर कला केंद्र किस जिले में स्थापित है? धनबाद। सरहुल पर्व का खड़िया जनजाति में किस नाम से जाना जाता है? जकोर। किस जनजातीय पर्व के अवसर पर सखुआ कुंज की पूजा और सूरी नामक प्रसाद का वितरण किया जाता है? सरहुल। नेक्स्ट है, जनजातीय पर्व सरहुल का आयोजन किस तिथि को किया जाता है? चैत्र शुक्ल पक्ष तृतीय तिथि। झारखंड में बारह वर्ष के अंतराल पर आयोजित किए जाने वाला प्रमुख त्यौहार जनी शिकार और देसावली। नेक्स्ट है, फूल खुंदी व धुआसी प्रथा का किस जनजातीय पर्व से संबंधित है? मांडा।
पंच परगना क्षेत्र में टूसू पर्व का आयोजन का आरंभ तिथि है मकर संक्रांति। उरांव जनजाति में आयोजित किया जाने वाला सेंद्रा पर्व का उद्देश्य है आत्मरक्षा एवं युद्ध विद्या का प्रशिक्षण। झारखंड में मवेशी पूजा से संबंधित प्रमुख त्यौहार है सोहराय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस पर्व के आयोजन पे महिलाएँ और गर्भवती महिला घर पर पुरुष का सदस्य भाग नहीं लेता? चांडी। जनजातीय समाज में मेंढकी भूत को शांत करने हेतु भादो महीने में किस पूजा का आयोजन किया जाता है? कल कदलेटा। नेक्स्ट है, झारखंड का प्रमुख पर्व कर्मा आयोजन तिथि है भादो महीना शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि। नेक्स्ट है, जनजातीय पर्व मांडा का संबंध किस देवता से है? महादेव। असुर जनजाति में लोहा उद्योग उन्नति के लिए किस पर्व का आयोजन होता है? कुटसी। नेक्स्ट है, माल पहाड़िया जनजातीय फसल कटाई के अवसर पर किस त्यौहार पर का आयोजन करता है? गांगी आडिया। नेक्स्ट है, झारखंड के किस पर्व में केवल पुरुष सदस्यों का भाग लेना इजाजत है? चांडी और सुराही पूजा। नेक्स्ट है, खड़िया समाज में जाटोकोर पूजा संपन्न होने की तिथि है पूर्णिमा। मुंडा जनजाति द्वारा किसी श्रमिकों से सेवाओं के नवीकरण हेतु पर्व किसी पर्व का आयोजन किया जाता है? माझे झंडा पर्व। नेक्स्ट है, बा पर्व में बा का शाब्दिक अर्थ है फूल। झारखंड में किस पर्व को मनाए जाने से पहले घर में साल का फूल लाना वर्जित है? बा पर्व। नेक्स्ट है, जनजातीय समाज में किस पर्व के अवसर पर पालतू जानवरों के सजावट करने का प्रावधान है? बंदना पर्व। नेक्स्ट है, झारखंड में आयोजित होने वाला कैलेंडर वर्ष प्रथम त्यौहार है रोहिणी। भादो महीने में कुशल वर और उच्च प्रजनन क्षमता की इच्छा हेतु किस व्रत का आयोजन होता है? जाबा। नेक्स्ट है, हो जनजाति के बीच रक्षा पर्व है हेरो। किस अवसर पर लड़कियों द्वारा लड़की की या बांस का फ्रेम सजाकर पूजन कर पहाड़ी क्षेत्र में स्थित नदी का विसर्जन की परंपरा है? टूसू पर्व। नेक्स्ट है, झारखंड में श्रावणी मेला का आयोजन किया जाता है देवघर। श्रावणी मेला के अवसर पर बिहार के भागलपुर जिले से किस स्थान से जल उठाव कार्यक्रम होता है? सुल्तानगंज। दुमका स्थित हिजला मेला का उद्देश्य है जनता को विकास कार्यक्रम की जानकारी देना। नेक्स्ट है, जगन्नाथपुर मेला रांची अर्थात रथ मेला का आरंभ किसने किया था? एनीनाथ शाहदेव सोलह सौ इक्यानवे। नेक्स्ट है, नौ दिवसीय रथ मेले का आरंभ किस तिथि से होता है? आषाढ़ महीने की द्वितीय तिथि। नेक्स्ट है, मकर संक्रांति के अवसर पर नुली नुन बिल मेला का आयोजन किया जाता है दुमका। सपा होर समुदाय का बिस्वा मेला गोड्डा का आयोजन तिथि है चौदह अप्रैल। हथिया पत्थर मेला बोकारो का संबंध किस नदी से है? दामोदर। मकर संक्रांति के अवसर पर करमदाहा मेला लगता है जामतारा। पलामू जिले में चैत्र महीने में पंद्रह दिवसीय भूत मेला का आयोजन कहाँ होता है? हैदरनगर। सिमडेगा का रामरेखा मेला पुण्यतिथि के पर आयोजित की जाती है संत प्रपन्नाचार्य का महाराज।
जी महाराज, संत प्रपन्नाचार्य जी महाराज। नेक्स्ट है, पौष पूर्णिमा के दिन गिरिडीह के खड़गदिया में किस मेले का आयोजन होता है? तो लगटा बाबा मेला। झारखंड में टूसू मेला का आयोजन किस क्षेत्र में किया जाता है? पंचपरगना। संचा चंपा किस मेला की विशेषता है? मुरमा जतरा मेला। मुरमा जतरा मेला का में दिया जाने वाला मुख्य प्रसाद है हंडुआ, बांस के नव कोपल से निर्मित। नेक्स्ट है, मुरमा जतरा मेला रांची जिले के दो जनजातीय समुदायों के बीच क्षेत्र का विभाजित स्मृति माना जाता है, मुंडा तथा उरांव। उच्च मेले का आयोजन किस जिला में होता है? तो हो जाएगा गुमला। नेक्स्ट है, सिमडेगा जिले में आयोजित होने वाला प्रसिद्ध मेले रामरेखा और गांधी मेला। रानी जुम्बा मेला का आयोजन स्थल है रांची। नेक्स्ट है, औरंगा नदी तट पर स्थित नवा नागपुरी दरवाजा झारखंड किस जिले की प्रमुख विशेषता बताई जाती है? तो पलामू किला। आधुनिक पलामू किला का निर्माण किस चेर वंश शासक द्वारा किया गया था? तो मेदिनी राय। राजा पूरनमल के द्वारा कोयल नदी के तट पर किस जिले किले का निर्माण कराया गया था? तो चैनपुर। नेक्स्ट है, तिमली किला स्थित है खुट्टी। रामगढ़ किले का ध्वस्त करने वाला अंग्रेज अधिकारी कौन था? फिंगसन। रांची का प्रसिद्ध रातू किले का निर्माण किस शासन के द्वारा कराया गया? उदयनाथ शाहदेव। हजारीबाग स्थित पुलिस प्रशिक्षण केंद्र का प्राचीन नाम था पद्मा। संथाली वीरता का प्रतीक अलीगढ़ किला स्थित है पाकुड़। गुमला जिले में स्थित नवरत्नगढ़ महल का निर्माण किस नागवंशी राजा ने कराया था? दुर्जन साल। नागफनी भवन किस जिले में स्थित है? तो गुमला। नेक्स्ट है, चक्रधरपुर स्थित राजवाड़ी भवन का निर्माण किसने कराया? नागपति नागपति सिंह। नेक्स्ट है, गुमला स्थित हाबा हापा मुनि मंदिर महामाया मंदिर किन दो प्रमुख देवताओं की प्रतिमा स्थापित है? काली और विष्णु। नेक्स्ट है, गिरिडीह में ईरगा नदी के तट पर स्थित झारखंडी धाम शिव मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ? मौर्य काल। चतरा के स्थित भद्रकाली मंदिर का निर्माण किस पाल वंशी शासक ने कराया? महेंद्र पाल द्वितीय। नेक्स्ट है, झारखंड के किस तीर्थ स्थली को जैन धर्म का मक्का कहते हैं? तो पारसनाथ पहाड़ी गिरिडीह। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जिल किस प्रमुख मंदिर को झारखंड सरकार ने राज धरोहर का दर्जा दिया है? छिन्नमस्तिका मंदिर रामगढ़। रजरप्पा मंदिर रामगढ़ किन दो नदियों के संगम पर बसा हुआ है? तो भेरा भैरवी दामोदर। नेक्स्ट है, दुमका स्थित बासुकीनाथ धाम का निर्माण किसने कराया? बासुकी तांती। देवघर स्थित वैद्यनाथ धाम का निर्माण किसने कराया? राजा पूरनमल। नेक्स्ट है, झारखंड के किस मंदिर को भारत सरकार ने बौद्ध सर्किट केंद्र से जोड़ा गया है? भद्रकाली मंदिर चतरा। नेक्स्ट है, मराठा द्विज पुरोहित हरिनाथ किस मंदिर में संबंधित है?
हप्पा मुनि महामाया मंदिर। गुमला स्थित महामाया मंदिर से किस दो नागवंशी राजाओं का नाम जुड़ा है? गजघट राय और शिवदास कर्ण। नेक्स्ट है, रांची के किस स्थान पर प्रसिद्ध सूर्य मंदिर स्थित है? बुड्डू। नेक्स्ट है, कोराम्बे गुमला का हल्दी घाटी मंदिर में वासुकी वासुदेव राय की मंदिर किस नागवंशी शासन के स्थापित कराया गया था? राजा प्रताप कर्ण। झारखंड के किस तीर्थ तीर्थ स्थान को हिंदू, बौद्ध, जैन धर्म का संगम स्थली माना जाता है? कालेश्वरी मंदिर, चतरा। नेक्स्ट है, देवघर स्थित नौलखा मंदिर का निर्माण किसने कराया? रानी चारुशीला। अष्टधातु से निर्मित सुप्रसिद्ध बंशीधर मंदिर स्थित है नगर गढ़वा। लातेहार के नगर ग्राम में स्थित काली एवं लक्ष्मी कुल की देवी की माँ का मंदिर का किस नाम से जाना जाता है? उग्रतारा मंदिर। झारखंड के किस मंदिर में मंगलवार को ब्राह्मण पुजारी एवं शेष दिनों में पाहन पूजा का प्रावधान है? तो देवरी मंदिर। नेक्स्ट देखते हैं, गुमला का टांगीनाथ मंदिर विष्णु के किस अवतार से संबंधित है? परशुराम अवतार। नेक्स्ट है, नागवंशी राजा रघुनाथ शाह ने किस मंदिर का निर्माण कराया था? राम मंदिर चूटिया, बूढ़ा मदन मोहन मंदिर रांची। नेक्स्ट है, रांची स्थित जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किस नागवंशी राजा ने कराया? एनीनाथ शाह। नेक्स्ट है, झारखंड के किस मंदिर में महिलाओं का प्रवेश वर्जित है? मंगल चंडी मंदिर बोकारो। धनबाद सिंह तेलकुप्पी मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो दामोदर। नेक्स्ट है, साहबगंज स्थित कन्हैया मंदिर किस भक्ति संत से संबंधित है? चैतन्य महाप्रभु। झारखंड के किस स्थान को हनुमान की जन्मस्थली माना जाता है? अंजन ग्राम गुमला। नेक्स्ट है, झारखंड के किस ग्राम को मंदिरों का गाँव कहा जाता है? मट, मट, मलूटी। नेक्स्ट है, झारखंड के किस ग्राम को मंदिरों का गाँव कहा जाता है? तो मलूटी। मंदिर का गाँव कहा जाता है? तो मलूटी को कहा जाता है। नेक्स्ट है, मंदिरों का गाँव के नाम से प्रसिद्ध मलूटी किस जिले में स्थित है? तो दुमका। प्रसिद्ध पुजारी हरिब्रह्मचारी किस मंदिर से जुड़े थे? तो चुटिया मंदिर रांची। नेक्स्ट है, झारखंड का प्रसिद्ध मंदिर जहां 15 अगस्त और 26 जनवरी को अनिवार्य रूप से झंडोत्तोलन किया जाता है तो पहाड़ी मंदिर रांची। नेक्स्ट है, सिंहभूम स्थित बेगूसागर मंदिर का निर्माण किस शासक ने कराया? तो शशांक। नेक्स्ट है, सिमडेगा स्थित राम रेखा मंदिर किस भगवान की प्रतिमा स्थापित है? तो होगा देवघर नहीं राम। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध स्थल त्रिकूट पर्वत व नंदन पहाड़ किस जिले में स्थित है? तो देवघर। देवघर धाम स्थित है तो कोडरमा। नेक्स्ट है, झारखंड के किस मंदिर को भारतीय पुरातत्व विभाग ने राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया है? तो कैथा शिव मंदिर रामगढ़। नेक्स्ट है, स्वामी सत्यानंद सरस्वती द्वारा स्थापित रिखिया आश्रम स्थित है देवघर। गोड्डा स्थित बेनीगढ़ किस धर्म से धर्म की प्रसिद्ध स्थली है? बौद्ध। महुअर पहवर स्थान किस जनजाति से संबंधित है? तो मुंडा। रांची स्थित जेल चर्च का वास्तु शास्त्री थे पीटर हिरजॉन। गौथिक शैली में निर्मित सेंट कैथेड्रल चर्च स्थित है रांची। नेक्स्ट देखते हैं, रांची के पिटोरिया में स्थित ईदगाह का निर्माण किसने कराया? शेरशाह सूरी। हांदप का नाम से प्रसिद्ध साहेबगंज का जामी मस्जिद किससे निर्माण निर्मित कराया? राजा मान सिंह। संथालों का तीर्थ स्थल के रूप में प्रसिद्ध लुंगू पहाड़ स्थित है बोकारो। झारखंड के किस जिले में गुरु तेग बहादुर की स्मृति में गुरुद्वारा का निर्माण कराया गया? चतरा। देवघर का करा गांव क्यों प्रसिद्ध है? अशोककालीन मंदिर और स्तूप हेतु। नेक्स्ट है, खूंटी स्थित डोम्बारी बुरु झारखंड के किस प्रसिद्ध पुरुष कर्मभूमि है? बिरसा मुंडा। पलामू का कबरा कला गांव प्रसिद्ध है पाषाण कला एवं हड़प्पा कालीन पुरातात्विक अवशेषों हेतु। नेक्स्ट है, नेतरहाट का शाब्दिक अर्थ है बांस का बाजार। नेक्स्ट है, झारखंड का मसूरी एवं पहाड़ों की मल्लिका के नाम से कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? नेतरहाट। प्रसिद्ध मैगलेनिया पॉइंट किस स्थान से संबंधित है? नेतरहाट। डिमना झील स्थित है पूर्वी सिंहभूम। झारखंड के किस स्थान को मिनी लंदन कहते हैं? मैक्लुस्कीगंज को कहते हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन ले ताकि कोई क्वेश्चन आए तो ना छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.